हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो आ गई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में लेके आ गया हूं एक और टेस्टिंग का प्रकार जिसका नाम है रिलायबिलिटी टेस्टिंग। ये क्या होता है जी, ये क्या करता है और इससे हमारा फायदा क्या है, ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपके दिमाग में होंगे इस टेस्टिंग को लेके। तो बस आखिरी सेकंड तक रुक जाइए इस वीडियो के, आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो के माध्यम से मैं दे दूंगा और अगर वो आपको मिल जाएंगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जरूर अपने प्यारे से चैनल 5 Minutes Engineering को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए समझना शुरू करते हैं भैया रिलायबिलिटी टेस्टिंग। सबसे पहली बात, टू बी ऑनेस्ट, ये जो टर्म है ना टेस्टिंग, ये अब तक बार बार रिपीट पे भैया कई बार हम समझ चुके हैं कि भैया ठोक पीट के कुछ तो चेक किया जा रहा है, लेकिन क्या रिलायबिलिटी ऑफ द सिस्टम, बस इतना सिंपल आंसर है। तो फिर सर ये क्यों है, इसको रहने दे, इसको छोड़ दे। नहीं जी, इसका वर्णन और बेहतर तरीके से डिटेल मैनर में करने के लिए ये सब पॉइंटर्स मेंटेन किए, तो थोड़ा सा और होल्ड कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि रिलायबिलिटी जब मैं कहता हूं तो what do I really mean. जैसे ये एग्जांपल देता हूं, एक रियल लाइफ एग्जांपल कि आप लेट से मार्केट में चले गए, आपको एक प्रोडक्ट बड़ा अच्छा लग गया है, बहुत सही लगा आपको एक प्रोडक्ट, तो उसको खरीदने से पहले आप ऑब्वियसली बात है वो जो सेलर है, वो जो बेचने वाले पर्सन है, उनसे पूछते हो क्या आपका जो ये प्रोडक्ट है ये टिकाऊ है, है? ये ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन होता है, कब तक टिक जाएगा, ये टिकाऊ है, है? इसमें दृढ़ता है, इसमें स्थिरता है, इसमें मजबूती है। और अगर इन सभी प्रश्नों के उत्तर अगर वो सेलर भैया यस they रहा है, अगर हां दे रहा है, तो आप तो भैया क्लियरली बोल सकते हो कि ये प्रोडक्ट रिलायबल है। That is what you need to understand. अगर इस शब्द से समझ में नहीं आ रहा होगा तो भैया इन शब्दों से ही समझ लीजिए कि रिलायबिलिटी का क्या मतलब निकल सकता है। ऐसा ना हो जाए कि भैया कोई मोबाइल लेके आते हैं ना अपन, सही बात है, कोई मोबाइल लेके आते हैं नया नवेला, कोई एक्स वाई जेड ब्रांड का लेके आ जाते हैं और ऐसा लगता है अरे यार एक हफ्ते तक तो बढ़िया चल रहा था यार, ये तो बहुत ही सही चल रहा था, अब पता नहीं एक हफ्ते के बाद क्या हो गया यार, ये लैग मार रहा है, मैं क्लिक कुछ और करता हूं खुल कुछ और जाता है, ये चल क्या रहा है भैया, है ये ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, एकदम स्लो चलने लग गया है मेरा फोन, एकदम हीटअप हो जाता है, गर्म हो जाता है। ये बड़े कॉमन कॉमन से प्रॉब्लम होते हैं जो शुरुआत में जब आप विटनेस करते हो तो समझ जाइएगा कि कहीं ना कहीं उस कंपनी ने, जो एक्स वाई जेड कंपनी है, उन्होंने भैया रिलायबिलिटी टेस्टिंग नहीं किया है। क्योंकि यहां हमारा जो उद्देश्य होता है रिलायबिलिटी टेस्टिंग में वो ये होता है कि over a certain period of time, एक टाइम फ्रेम में यहां पे आपके यूजर को जो एक्सपीरियंस मिल रहा है regarding that software application system, क्या वो स्टेबल है और कंसिस्टेंट है। जो शुरुआत में मिल रहा था वही उस टाइम फ्रेम के दौरान भी और अंत तक भैया मिलते जा रहा है, मिलते जा रहा है, मिलते जा रहा है, बिना किसी बिना किसी भैया रिस्पेक्टिवली सिस्टम ब्रेकडाउन के, डेटा लॉस के, डाउन टाइम के, इनएक्यूरेसी के या डिलेज या लैग के। बात समझ में आ रही है? ये हमारा उद्देश्य होता है जो कि इन पॉइंट्स में मैंने आपके सामने रिलायबिलिटी टेस्टिंग में क्लियर कर दिया। अब यहां पे हम इनिशियली करते भी क्या है, ऑब्वियसली बात है यार, देखो हमें चीज को जो है समझना है कि वो क्या बेटर वे में काम करेगी और सर्टन पीरियड ऑफ टाइम। तो यहां पे हम लोग जो है कुछ यूजर की तरफ से क्या-क्या यूजेज हो सकता है, अपने प्रोडक्ट का क्या-क्या किस-किस तरीके से इस्तेमाल हो सकता है, वो सारे यूजर पैटर्न्स जो है हम लोग यहाँ पे डिजाइन करने की कोशिश करते हैं, मॉडल करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे फिर भैया डेटा लोड्स को भी इंट्रोड्यूस किया जाता है, वेरिंग डेटा लोड्स इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, स्ट्रेस कंडीशंस के अंदर आपके उस रिस्पेक्टिव जो सिस्टम है उसे रखा जाता है और फिर उसे मेजर किया जाता है, चेक चुक किया जाता है कि अब बता भाई रिजल्ट क्या देगा, अब बता भाई तू है अब रिजल्ट क्या देगा, अब तू कैसे परफॉर्म करेगा, जरा मुझे ये डिटेल में बताना। और उसका रिजल्ट वो देता है और उस रिजल्ट से हमको फिर कुछ एनालाइज करना पड़ता है, उसके बेसिस पे कंक्लूड करना पड़ता है कि भाई इसमें कौन-कौन सी कमियां रह गई हैं। यानी कि यहां हम बात करते हैं एफआर, यानी कि फेलियर रेट। जब ये सब चीजें इंट्रोड्यूस कर दी जाती हैं तो फिर over a certain period of time what is the frequency of failure, इसी को हम लोग फेलियर रेट कहते हैं। एक certain period of time frame में अगर आपका फेलियर रेट बहुत ज्यादा है, मतलब जो फ्रीक्वेंसी ऑफ फेलियर है वो बहुत ज्यादा है, हद से ज्यादा है, तो भैया ये प्रोडक्ट सिस्टम एप्लीकेशन किसी काम का नहीं है, इसे यूज करने का कोई फायदा नहीं है, इसको मार्केट में लॉन्च करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि भैया जैसे ही आप उसके हाथ पे रखोगे फेलियर आना, मतलब जो यूजर है एंड यूजर उसके हाथ में अपना प्रोडक्ट रखोगे फेलियर आना शुरू हो जाएगा, वो रिफंड की मांग करेगा कि भैया ये मेरे को नहीं पसंद आ रहा, ये नहीं भैया ये क्या थमा दिया मेरे हाथ में तुमने। तो इसीलिए आजकल आप बड़े वो जो टर्म्स हैं, आजकल नहीं वैसे बहुत पहले से चलते आ रहे हैं ये टर्म्स, जो वारंटी गारंटी, भाई इस प्रोडक्ट की कोई वारंटी गारंटी भी है, छह महीना, एक साल, दो साल कोई वारंटी गारंटी भी है, तो कहीं ना कहीं वो जो है ना प्रिडिक्ट करते हैं कि हाँ हमने प्रोडक्ट ऐसा बनाया कि एक दो साल तो कोई प्रॉब्लम आना नहीं चाहिए इसमें, आप बात समझ रहे हो, एक दो साल तो कोई प्रॉब्लम आना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी आ गए तो चलो फिर हम संभाल लेंगे, हम फ्री में भैया उसकी सर्विसिंग कर देंगे या वट एवर इट इज, बराबर है। Hopefully you are getting the point. तो यही चीज जो है यहां पे की जा रही है। और अगर फेलियर रेट आपका कम है तो वो आइडियल सिचुएशन है कि भाई कम से कम फेलियर आना अपना उद्देश्य है। अब इसके लिए क्या-क्या करना पड़ सकता है as a conclusion, as a improvement phase हमें क्या-क्या करना पड़ सकता है कि लेट्स से भैया जो आपका कोड है सिस्टम का उसे ऑप्टिमाइज कर दो, लेट्स से सिस्टम की कुछ कॉन्फ़िगरेशंस को यहां पे चेंज कर दो, do whatever it takes but failure rate को कम करो। और यही चीज, यही उद्देश्य जो है हमारा होता है ताकि हमारे रिस्पेक्टिव यूजर के एक्सपीरियंस में स्टेबिलिटी ऐड हो सके, कंसिस्टेंसी ऐड हो सके और अवेलेबिलिटी भी ऐड हो सके। नहीं तो ऐसा ना हो जाए कि भैया यूजर ने कोई तो कमांड दिया है, यूजर ने भैया कुछ तो रिक्वेस्ट किया है और अदर साइड पे सर्वर सिस्टम रिस्पॉन्स ही नहीं कर रहा है, अवेलेबल ही नहीं है, डाउन हो चुका है। ये आपने देखा ना किधर गया ये, ये break down, down time show कर रहा है, या फिर लेट्स से आपका डेटा ही लॉस हो गया, कोई आपने ऑपरेशन किया और उसमें भैया इतना ज्यादा हैवीनेस भैया आपके सिस्टम में आ गया है कि अब वो डेटा डायरेक्टली आपने जो इनपुट दिया था वो लूज हो चुका है।
ऐसा भी हो सकता है कि आपको जो भी रिजल्ट वो दे रहा है, जैसे मैंने बोला ना क्लिक यहां किया खुल कुछ और रहा है, इनएक्यूरेट हो रहा है, है? मैं यहां पे अपना गेमिंग करने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन भैया उसमें डिलेज इंट्रोड्यूस हो रहा है। जब तक मैं अपने पॉकेट से गन निकालूं उस गेम में तब तक वो तो मेरे को खत्म कर रहा है, भैया ये चीज नहीं चलेगी। तो बस सिंपल भाषा में भैया आपके यूजर को जो है ये सब कुछ एक्सपीरियंस करने को ना मिले, इसीलिए रिलायबिलिटी टेस्टिंग जो है वो यहां परफॉर्म की जा रही है और उसे ये मिले। आई थिंक अभी तक आप समझ गए ही होंगे। ठीक है, तो जी दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वाचिंग दिस वीडियो.